आज मैं आपके साथ एक ऐसी ग्रेवी की रेसेपी शेयर करने वाली हूँ जिसे आप 20 से ज़्यादा सबजियां बना सकते हैं मैं आपको बता दू मैं घर में प्याज लेसन नहीं यूज करती हूँ और हम बिना प्याज लेसन का खाना बनाते हैं तो मैं कुछ इस तरह से ग्रेवी बना कर रखती हूँ ताकि मेरा जो काम है वो भी आसान हो जाए और मैं जो हमारे प्याज लेसन नहीं होते हैं उसकी जगापे इस ग्रेवी को हम यूज कर सकें सबसे पहले मैंने क्या किया है यहाँ पर टमाटर को कट कर लिया है हरी मिर्ची और अद्रक को कर लिया है आपकी क्वांटिटी के उपर डिपेंड करता है आप कतनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं अब मैंने यहां पर ले लिया है तेल और मैं यहां पर डाल रही हूं जीरा यहां पर डाला है तेज पत्ता दाल चीनी और दो से तीन मैंने यहां पर डाली है काली मिर्च और दो मैंने यहां पर हरी लाइंची डाली है साथे साथ मैं आप डाल दूँगी अज्ञा घर्यमिर्च और अब इसमें डाल देंगे अपने टमाटर कटे हुए मैंने यह पर चार टमाटर कट किये हैं उसके हिसाब से मैं आप ग्रेवी की मसाले डाले हैं अब यहाँ पेस्ट बनाके भी इसमें आड कर सकते हूं और इसे हम बहुत अच्छे से पकालेंगे तो हमें इसे तब तक पकाना है जब यह बहुत अच्छे से टमाटर गल नहीं जाते हैं हमारे टमाटर सॉफ्ट हो जाएं आपको यहाँ पर याद रखना है कि आपको बिल्कुल भी पानी का यूज नहीं करना है वरना इनके जो सेल्फ लाइफ है वह बहुत कम हो जाती है तो आप बिना पानी के इसको पकाएं और इसके बाद आप मिक्सर को जब ग्राइंड करें तो भी आप इसमें पानी नहीं डाले तो यह ठंडा हो गया तो और इसमें बहुत अच्छे से ग्राइंड करूंगी तो आपको इसका बहुत स्मूध पेस्ट बनाना है आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा ओयल यूज कर सकते हो अगर आपको लगता है कि आपका पेस्ट तक चल सके खराबना हो अब मैं इसमें डाल दिया है रेट चिली पाउडर थोड़ा सा मैं यहाँ पर डाला है हल्दी पाउडर अब यहाँ पर डालेंगे हींग और इसके बाद में अपना एड कर देंगे पेस्ट सब कुछ डिपेंड करता है मसाले की क्वांटिटी की आप कितनी कुआंटिटी में बना रहे हो मैंने चाहर टमाटर के लिए वन टीश्पून का यूस किया है यहाँ पर आप अपने ही साब से कुआटा बढ़ा सकते हो सपाईस आप अपने ही साब से कम जादा कर सकते हो मेरी जो सबजी है वो थोड़ा कम तीखी होती है क्योंकि मेरा बेभी बहुत छोटा है और उसे भी सब्जी खाना होता है तो मैं तोड़ा उसको तीखा कम खिलाती है यहां पर एक चमच गरम मसाला डाल दिया है इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इसमें डालनेंगे अपना नमक अब हमें ग्रेवी को तब तक पकाना है जब तक ग्रेवी सब्जी के लिए चाहिए है उतना हम ले ले लेंगे तो मैंने यहां पर वन टीस्पून ग्रेवी लिया है दो लोगों के अकॉर्डिंग हमने आपे सब्जी बनाई है तो आपको कुछ नहीं करना है सब्जी आप जिस्ष की बना रहे हो ना तो उसमें आप अपना जो सब्जी है उसे डाल दो और यहां पर आप वन टीस्पून अपना जो पेस्ट है उसे डाल दो आपको मसाले थोड़ा सा कम ज्यादा लगते हैं तो आप डाल सकते हो तो है ना बहुत ही ईजी सी रेसेपी और इसको आप बना के रख लो ना तो जब भी आप जल्दी खान बनाना है तो इस तरह की ग्रेविया आप यूज़ करो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगए वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब किज़ेगा मिलती नेक्स रेस रेस